हेलो दोस्त, आपका स्वागत है हमारे चैनल UPITIINSTRUCTOR में। आइए आज जानते हैं भारतीय संविधान सभा और भारतीय संविधान सभा का निर्माण कैसे हुआ है। जानते हैं कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार संविधान सभा का गठन हुआ। ब्रिटिश भारत के लिए आवंटित दो सौ छियानवे में से दो सौ बानवे ब्रिटिश प्रांत व चार चीफ कमिश्नरी क्षेत्र के लिए चुनाव जुलाई अगस्त 1946 में संपन्न हुआ। जैसा कि पिछली क्लास में पढ़ चुके हैं कि संविधान सभा का निर्माण कैसे हुआ है, आइए आज जानते हैं भारतीय संविधान का निर्माण संविधान सभा द्वारा कैसे किया गया है। इस चुनाव में कांग्रेस को 208, मुस्लिम लीग को तिहत्तर और स्वतंत्र राज्यों को 15 सीटें मिली, जबकि देसी रियासतों को आवंटित 93 सीटों पर सीटें नहीं भर पाईं क्योंकि रियासतों ने स्वयं को भारतीय संविधान सभा से अलग रखा। भारत संविधान सभा के लिए चुनाव वयस्क मत वयस्क मतदाताओं द्वारा प्रत्यक्ष रूप से नहीं हुआ, फिर भी इसमें हिंदू, मुस्लिम, सिख, फारसी, भारतीय ईसाई और आदि जातियों ने, ने भाग लिया। संविधान सभा की कार्य प्रणाली, आइए जानते हैं संविधान सभा कैसे, संविधान सभा का, का कैसा गठन हुआ। प्रथम बैठक का आयोजन 9 दिसंबर 1946 को हुआ तथा कुल सदस्य 211 ने भाग लिया। मुस्लिम लीग ने प्रथम बैठक का बहिष्कार किया क्योंकि मुस्लिम लीग चाहता था कि अलग पाकिस्तान बने। प्रथम बैठक के अस्थायी प्रथम बैठक में अस्थायी अध्यक्ष सच्चिदानंद सिन्हा को बनाया गया, ये फ्रांस से हैं। और दूसरी बैठक में 11 दिसंबर 1946 को दूसरी बैठक संपन्न हुई। इसमें स्थायी रूप से अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया, उपाध्यक्ष एस सी मुखर्जी व कृष्ण टी कृष्णामाचारी को बनाया गया। संवैधानिक सलाहकार वी एन रायत थे। तीसरी बैठक 13 दिसंबर 1946 को संपन्न हुई, जिसमें जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया, जिसमें आठ अनुच्छेद थे। इसको 22 जनवरी 1947 को स्वीकार किया गया। नोट: उद्देश्य प्रस्ताव के अंतर्गत हमारे संविधान की उद्देश्यता प्रस्तावना तैयार किया गया, जिसमें 73 वर्ड्स हैं। दोस्तों, आपका UPITIINSTRUCTOR में जो मैं आपको पॉलिटी पढ़ा रहा हूँ, जो मैं ये मेरे स्वयं के नोट्स हैं। आपका इस नोट्स से इस नोट से बाहर कहीं नहीं जाएगा आपका, इसलिए आप लोग जो इम्पोर्टेंट टॉपिक आपको वो लगे आप अपने हैंड राइटिंग में अपने नोट्स बना सकते हैं। भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947 द्वारा की हुए परिवर्तन, आइए जानते हैं कि भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947 द्वारा क्या क्या परिवर्तन हुए हैं, इनमें भी इनको भी ध्यान से पढ़ते हैं। संविधान सभा पूर्णतया संप्रभु निकाय बनी, जो किसी भी तरह का संविधान का निर्माण कर सकती है या संविधि बना सकती है। संविधान सभा का प्रथम अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया। संविधान सभा विधायिका बन गई, जिसके दो प्रमुख कार्य मुस्लिम लीग के सदस्यों का विभाजन करना और अलग पाकिस्तान के द्वारा जो जो सदस्य संख्या थ्री थ्री एट्टी नाइन थी वो घटकर टू नाइन्टी नाइन रह गई, जिसमें दो सौ उनतीस ब्रिटिश प्रांत और सत्तर देसी रियासतें थीं।
विभाजन के बाद प्रथम बैठक का आयोजन इकतीस अक्टूबर 1947 को हुआ। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है आपके लिए। विभाजन के बाद प्रथम बैठक का आयोजन तेरह नहीं, इकतीस दिसंबर, इकतीस अक्टूबर 1947 को संपन्न हुआ। संविधान सभा के कार्य, आइए जानते हैं कि संविधान सभा के क्या क्या कार्य रहे। जब हमारी जो संविधान, हमारे भारत का जो संविधान सभा ने संविधान का निर्माण किया, उसके बाद हमें अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहुँचने, अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर पहुँचने के लिए मई 1949 में राष्ट्रमंडल की सदस्यता की पुष्टि की गई। ये बड़ा ही अच्छा कदम था हमारे यहाँ का। 22 जुलाई 1947 को देश के राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया गया। 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत को स्वीकृति मिली। 24 जनवरी 1950 को राजेंद्र प्रसाद को प्रथम राष्ट्रपति के रूप में चुना गया। देखिए दोस्त, जो पढ़ा रहा हूँ ये वन लाइन के रूप में बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। ये कई एग्जाम में पूछा गया है कि राष्ट्रगान को कब स्वीकृति मिली, राष्ट्रगीत को कब स्वीकृति मिली, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को प्रथम राष्ट्रपति कब बनाया गया। इसको आप ध्यानपूर्वक पढ़िए। दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन के समय में संविधान की ग्यारह बैठकें हुई। साठ से अधिक देशों के संविधान को मिलाकर एक सौ चौदह दिन इस पर बहस हुई। इसको बहस होने के बाद हमारा भारत का संविधान सबसे विस्तृत संविधान के रूप में उभर के आया है। इसको बनाने में चौंसठ लाख रुपए का खर्चा हुआ है। संविधान सभा की अंतिम बैठक चौबीस जनवरी नाइनटीन फिफ्टी इसको हुई। इसी दिन में चुनाव होकर नई संसद बनने तक संविधान सभा को अंतिम संसद में चेंज कर दिया गया, बदल चेंज कर दिया गया। देश में स्वतंत्रता के बाद प्रथम चुनाव 1951 से 1952 में हुई। संविधान सभा में फीमेल फीमेल की संख्या, महिलाओं की संख्या पंद्रह है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अनुसूचित जाति 26 है, अनुसूचित जनजाति की संख्या 33 रही है। आइए जानते हैं हमारे संविधान का जो स्रोत है वो कहाँ कहाँ से लिया गया है, किन किन देशों के संविधान से इम्पोर्टेंट टॉपिक्स मतलब इम्पोर्टेंट पॉइंट को उठाकर हमारे संविधान में, संविधान में लिया गया है। जानते हैं ब्रिटेन के संविधान से क्या क्या लिया गया है। संसदीय शासन, विधायी प्रक्रिया, एकल नागरिकता, द्विसदनीय व्यवस्था, ये सब ब्रिटेन से ली गई है। संयुक्त राज्य अमेरिका से प्रस्तावना है, मौलिक अधिकार है, न्यायिक पुनरावलोकन है, न्यायपालिका की स्वतंत्रता है, सर्वोच्च न्यायालय का गठन है, शक्तियाँ, राष्ट्रपति पर महाभियोग, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति का पद वगैरह, ये सब संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है। कनाडा के संविधान से संघात्मक व्यवस्था, अवशिष्ट शक्तियों को केंद्र के पास होना, केंद्र द्वारा राज्यपाल की नियुक्तियाँ। फ्रांस के संविधान से क्या क्या लिया है? गणतंत्र शासन प्रणाली। रूस के संविधान से मौलिक कर्तव्यों का प्रावधान और दक्षिण अफ्रीका संविधान में संशोधन, राज्यसभा के सदस्यों को निर्वाचन और और जर्मनी के आपातकालीन आपात उपबंध प्रणाली, ऑस्ट्रेलिया समवर्ती सूची, दोनों विषयों की संयुक्त बैठक और नीति निर्देश, ये सब ये सब आयरलैंड के संविधान से लिया गया है।
आइए जानते हैं भारतीय संविधान में प्रारूप समिति क्या है। प्रारूप समिति को मसौदा समिति भी कहा जाता है। इसका गठन उनतीस उनतीस अगस्त नाइनटीन फोर्टी सेवन को बी एन राय के स्ट्रक्चर या मॉडल द्वारा हुआ है। इसमें कुल सात मेंबर हैं। इसके अध्यक्ष बी आर अंबेडकर संविधान सभा के लिए इनका निर्वाचन बंगाल प्रांत से हुआ है, जो विभाजन के बाद पूरी पाकिस्तान का हिस्सा हो गया। बाद में पुनः बम्बई से निर्वाचित हुए। इसमें छह सदस्य कौन कौन से हैं, आइए इनको पढ़ते हैं। गोपाल नंबर एक गोपाल स्वामी अयंगर, नंबर दो अल्लाह नंबर दो अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर, नंबर तीन के एम मुंशी, नंबर चार डी पी खेतान, नंबर पाँच बी एल मिश्र, नंबर छः मोहम्मद सादुल्ला। आइए जानते हैं अन्य समिति अन्य समितियाँ कौन कौन सी हैं और उनके अध्यक्ष कौन कौन से हैं। संघ शक्ति समिति किसके पास रही है? जवाहरलाल नेहरू के पास। संघ संविधान जवाहरलाल नेहरू के प्रांतीय संविधान समिति सरदार वल्लभ भाई पटेल, अल्पसंख्यक और मूल अधिकार समिति सरदार सरदार वल्लभ भाई पटेल, मौलिक अधिकार उप समिति जे बी कृपलानी, अल्पसंख्यक उप समिति एस सी मुखर्जी, प्रक्रिया एवं नियम समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, कार्य संचालन समिति के एम मुंशी, राज्यों में समझौता समिति जे एल जवाहरलाल नेहरू, राष्ट्रीय ध्वज समिति तदर्थ समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के पास रही है। आइए अब जानते हैं संविधान सभा में कितने वाचन हुए हैं। जिसमें तीन वाचन प्रमुख हैं। पहला वाचन चार नवंबर 1948 से लेकर नौ नवंबर 1948 तक हुआ है। सेकंड वाचन पंद्रह नवंबर 1948 से लेकर सत्रह अक्टूबर 1949 तक हुआ है। तीसरा वाचन चौदह नवंबर 1949 से लेकर ट्वेंटी सिक्स नवंबर 1949 तक रहा है। मूल संविधान में कितने भाग हैं, कितने अनुसूचियाँ हैं और कितने कितने अनुच्छेद रहे हैं, ये भी इंपॉर्टेंट रहा है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछा पूछा जाता है। तो मूल संविधान में बाईस भाग थे और तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे और आठ अनुसूचियां थीं। वर्तमान में कितने भाग हैं, आइए आइए अब इनको जानते हैं। वर्तमान में बाईस भाग प्लस तीन उपभाग हैं, तो मिलाकर इसको पच्चीस भाग कहा जाता है। और तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद से बढ़कर चार सौ सत्तर उप मतलब अनुच्छेद हो गए। इसमें कुछ उप अनुच्छेद भी हैं, बारह अनुसूचियां हो गई हैं। छब्बीस नवंबर नाइनटीन फोर्टी नाइन को संविधान अंतिम अंतिम रूप से संविधान सभा द्वारा पारित हुआ। इसी इसी दिन से इसी दिन से नागरिकता, निर्वाचन और अंतरिम अंतरिम संसद संबंधी प्रावधान लागू हो गए। से संविधान छब्बीस जनवरी नाइनटीन फिफ्टी से लागू हुआ। दो सौ चौरासी सदस्यों ने संविधान पर अंतिम रूप से हस्ताक्षर किए। देखिए दोस्तों, ये दो सौ चौरासी सदस्यों ने संविधान पर अंतिम रूप से हस्ताक्षर किए। ये लाइन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छी मतलब इंपॉर्टेंट रहेगी। अब आइए पढ़ते हैं भारत शासन अधिनियम नाइनटीन थर्टी फाइव का हमारे संविधान पर क्या असर हुआ है। हमारा जो संविधान का जो आधा आधे से अधिक भाग ली को देखा जाए तो इस पर भारतीय शासन अधिनियम नाइनटीन थर्टी फाइव का बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट पड़ा हुआ है। एक मिनट, आइए अब क्या पढ़ आइए अब मिलते हैं अगली वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में। Thank.